ऍो नमस्कार आप देख रहे हैं विद्नेश्टुडे बाजार बाईजू पर इडी ने चापे मारी की है पूरा मामला क्या है आकिर वह कौन सी बात है कि इडी को ऐसा लगा कि चापे मारी करनी चाहिए पूरा मामला समझेंगे मेरे साथ मेरे सेयोगी हर्ष है सबसे पहले ये बताइए जो चापे मारी हुई है पूरा मामला क्या है और क्या निकल कर अभी तक आया है सर देखिए बायजूज जो आपको बताएं कि अगर भारती स्टार्टप में एक ध्वज लेके जो सबसे आगे चल रहा था जंडा लेके वह बायजूज जीदी था बताए एक तरही के साब पोस्टर बायवार सकते हैं और इस पर चापे मारी होना बहुत बड़ी बात है और मामला क्या है मैं आपको समझाओं देखिए बायजूस के उपर मौजूदा वक्त में सरफ एडी नहीं तीन तरह की जाच चल रही है एक तो मिनिस्ट्री ओफ कॉर्पेट अफेर्स की जाच चल रही है उसके लावा जी एस्टी की इंटेलिजेंस टीम की जाच चल रही है और अभी हाली में हमने जो देखा वो एडी नहीं एन्फोर्स्मेंट डिरेक्टेट की जाच चल रही है अब एडी की जाच की हम बात करें तो एडी की जाच चल रही है वो फेमा के तहट चल रही है अब हुआ क्या तीन जगाओं पर च्छापे मारी की गई है तीन ठीकानों पर जिसमें से दो हैं office by juice के और एक है घर तो इन तीन जगों पर छापे मारी की गई है अब फेमा के सबसे बात करें जो भी विदेशी currency, foreign currency में जो भी transactions होते हैं वो फेमा के अंदर आते हैं, फेमा के तहत आते हैं और इसी को लेकर यहाँ पर जाच चल रही है, अब जाच किस हिसाब से चल रही है यह भी मैं आपको explain कर देता हूँ अब 2011 से लेके 2023, अगर financial year की बात करें, 2011 से 2023 के बीच में तो जो FDI आया है, foreign direct investment जो आया है, वो करीब 23,000 करोड रुपे का आया एक जाच का विशे यह है, दूसरा क्या जाच का विशे है, कि 9,700 करोड इसी दोरान remittance हुआ, यानि कि यह जो पैसा था, कंपनी ने बाहर भीजा, विदेशों में भीजा और क्योंकि कंपनी क्या है, सर्फ भारत तक ही सीमित नहीं है कैई जगाओं पर दुनिया के कैई देशों में है, इसका जो कारोबार है, बिजनस फैला हुआ है, तो कंपनी ने गोला कि हमने एक्सपेंशन के लिए यहाँ पर यह पर यह पर यह जाच कर रही है, जो एडी है, भी मामले की जाच चल लिए तो यह एक जाच कर दूसरा वि ने जाच कर रहे है तो इस एक मैच कर रही है। अच कन पर यहेह पर दुनिया क dispatch कर दूसरा को सब्सक्राइबिक कर रही है क्या है इसके का जियुक्त भी बहुत माने क्योंग अब जिए तक रिजल्ट्स ही अगले सवाल मेरे जल्स को लेकिए था क्वएए। कि कर में अपनी वेल्योशन को बढ़ा चड़ा करना और जो बाहरा पार इंवेस्टमेंट आया वह भी एक हाईपर इनवेस्टमेंट था दूसरा रिजर्ट्स को लेके विवाद यह पुरा विवाद क्या है यह देखिए मैं आपको कि वित्वर्ज 2021 से अभी तक अभी तक इसके अकाउंट जो हैं वो बिलकुल भी उसके कोई भी जानकारी लिगलकर नहीं आएगा एकाउंट की जो जांच होती है जो इन्फोमेशन होती है जो रिजर्ट्स होते हो थर्ड पार्टी से करा जाते हैं तो हम लोग देखते भी है अभी तक इसको लेकर जानकारी नहीं आई है और एवन हमने पीछे भी देखा कि वित्वर्ज 2020 में भी जब मिनिस्ट्री और अफेर्स की तरफ से बोला गया तब जाके इनों अपने रिजर्ट्स जारी करें और यहां पर भी चौकाने वाली बात थी जब रिजर्ट्स जार बात है और अभी तक देखिए अभी तक अकाउंट जो है इसका आडिट नहीं हुए है दोजार लग वितवर्ज 2021 के बात किया अभी तक इसका आडिट नहीं हुए है यह भी चौकाती चीज़े है तो इसकी जान चल रही है अब यहां पर कुछ जो सोर्स के हवाले से खबर ह हम अब पुछते नहीं करते हैं जो मीडिया रिपोर्ट से वो कर रहे है कि एडी की एक और वज़ा है कि उसने जो जो रविंद्रम है जो इसके बेसिकली कंपनी के फाउंडर है वो उनको कही वार समन भीजा गया एडी के जरीए लेकिन एक वार भी वो पहुंचे नहीं और यहां पे सर यह भी हम गलत हो कि हम बाइजूस का वर्जन ना वता है तो बाइजूस ने अपने वर्जन में साफ तोर पर कहा है कि हम लोग यह रूटीन जाच है हम ट्रांसप्रेसी यानि पारदश्ता बरत रहे हैं हर एक चीज की जानकारी खुल कर दे रहे हैं और जो बाइजूस को चोटी मूटी कंपनी नहीं है जो बड़े-बड़े टाइगर ग्रोबल हो गया सुखोया कैपिटल हो गया यह बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स ने बहुत बड़ी मात्रा में निवेश कर रहे हैं मेरा अगला सवाल इसी को लेकर था मेरा अगला सवाल वी जूँस का वीवादों से पुराना नाता रहा है इसकी क्या वजया है क्या वजह क्योंकि कोई भी स्टार्ट-अप होता है उसको कहीं नहीं उसको अपनी छवी को भी क्लीन यह लिस्टट fluु तो उसे तरह वीवाद भी इसके साथ जोड़े उप्ली कमनी नहीं है विवादों में क्या गहरा नाता रा इस कम्पनी का? बहुत जाइंट स्टार्टप है अब जब क्रोना के दौर में इसको खूब जम कर क्योंकि बहुत सारे स्टार्टप से जिन्होंने खूब मुनाफ़ा कमाया है सब घर से पढ़ाई कर रहे थे तो रेविन्यू में जबर्दस ग्रोथ हुई और ऐसे जवर्यान में जब इसको रेजल्स गोषट करने की बात आती है तो यहाँ मंत पर कंपनी रीसल्स गोशित नहीं करती है मंसी जर्ड़ाथ बहुत हैं मद्लिंड पे बोलना है कि एपनी रीसल्स जारी किज़े आप इतने गाटे में और आप इतना बड़ा खर्चा इवेंट की स्पोंसर्शिप पे कर रहे हैं फिर वापिस हाथ खीशने पड़े इस तरह की खबरे निकल कर आई तो क्योंकि आपको प्रॉफित हो नहीं रहा था देगि जो क्रोना के बाद से जो भी था जितने भी इस लिए बड़े हो चोटे हो बेसिकली लों उताते हैं वह सष्टे दौरों पर और इस पर निवेश करते हैं तो बुर्फितृ अपर क्रवा तो इस लिहास से कंपनी ने कैफी तरीके से फाइदा उठाया वही जो है यहां पर एडी और जो दूसरे जो है डिपार्टमेंट जैसे मैंने आपको बताया कि जो इंट्रेजन्स यूनिट है वह भी जांच कर रही है बिल्कुल बिल्कुल जैसा हर्स ने बताया कि यह पूरा मामला बेसिकली कहीं ना कहीं बाईजू के जो फाउंडर थे उनको नोटिस दिये गए वो नोटिस सर्व होने के बावजूद वह एडी के सामने पेश नहीं हुए सूत्रों के हवाले से आले की नहीं है उसके बाईजू का बयान आया है बाईजू ने अपने बयान में काया कि हम पारदर्शीता के साथ काम करते हैं और हम पूरा एथिक्स जो बिजनस एथिक्स है उनको फॉलो करते हैं लेकिन ये आने वाला वक्त बताएगा कि एडी की जांच में कुछ निकला या नहीं और ये आने वाला वक्त ही बताएगा कि बाईजू जैसा स्टार्ट अप भारत म वाके में एक बड़ी कंपनी बन पाएगा या फिर इस पर काले बादल मन राएंगे बिजनस जगत की तमाम ऐसी खबरों के लिए आप देखते हैं बिजनस टूरे बाजार वीडियो पसंद आया तो हमें लाइक कमेंट शेयर और सबस्क्राइब जरूर करें